Hello, सत श्री अकाल और आदाब, आप सबका फिर से स्वागत है अपनी चैनल FactOMIN पे। तो फिर से हम आ गए हैं आपके अंदर के facts के कीड़े को शांत करने के लिए, और इस बार और भी इंटरेस्टिंग और amazing facts के साथ। तो चलिए बिना और टाइम वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं हमारा fact ka keeda episode number 2।
Fact number one, दोस्तों जैसी करनी वैसी भरनी, ये कहावत तो आपने ज़रूर सुनी होगी। तो ऐसा एक बार फिर से साबित हुआ जब एक अमेरिकन आदमी ने एक आर्मेडिलो को अपनी गन से गोली मारी। जी हाँ, जब उसने ऐसा किया तो आर्मेडिलो ने अपने शेल को एक शील्ड की तरह यूज़ किया और जब वो गोली उसके शेल पर लगी तो वो वापस उसी आदमी के लोअर जॉ में जा लगी, जिसके तुरंत बाद उस आदमी को हॉस्पिटलाइज किया गया।
ये बिक गई है गवर्नमेंट। अब गवर्नमेंट।
फैक्ट नंबर टू, दोस्तों आपने काफ़ी सारे अमेरिकन स्टेट्स के नाम सुने होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि वो कौन सा अल्फ़ाबेट है जो किसी अमेरिकन स्टेट में नहीं आता? नहीं ना? तो हम बता दें कि वो है क्यू। फ्रेंड्स, क्यू एक भी अमेरिकन स्टेट की स्पेलिंग में नहीं आता है आता है। फैक्ट नंबर थ्री, दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हम अपने फ़ोन के ऊपर ही बैठ जाते हैं, राइट? तो इसका सॉल्यूशन निकालने के लिए सैमसंग ने एक काफ़ी अजीब और यूनिक आइडिया निकाला। उन्होंने हमारे बट जैसी दिखने वाली एक मशीन बनाई और उससे वो अपने फ़ोन्स को टेस्ट करते हैं कि उनके फ़ोन्स ये प्रेशर झेल पाएंगे या नहीं।
कुछ भी, कुछ भी।
सच में ये फैक्ट सुन के तो मैं भी हैरान हो गया था। दोस्तों, क्या आपको इंग्लिश के सबसे लॉन्गेस्ट वर्ड के बारे में पता है कि वो कितने लेटर्स से बना है? हम्म, ये आप खुद ही देख लो, मैं इसे नहीं पढ़ पा रहा, लेकिन हम ये बता देते हैं कि इसमें exactly one lakh eighty nine thousand eight hundred nineteen letters हैं। काउंट मत करना वरना पूरा दिन निकल जाएगा। खैर, बढ़ते हैं अपने अगले फैक्ट की ओर। फैक्ट नंबर फाइव, दोस्तों अगर मैं आपसे पूछूं कि आपके लेफ़्ट और राइट लेग में कितने टो हैं तो आप बोलेंगे कि फैक्टो दिमाग फिर गया है क्या तेरा, हमारे एक पैर में तो सिर्फ पाँच ही हैं, तेरे में कितने होते हैं? तो भाई मेरे में भी पाँच ही हैं, लेकिन कैट्स, डॉग्स और अदर मैमल्स के आगे वाले पॉज में पाँच और पीछे वाले पॉज में चार टोज़ होते हैं।
अभी तक वीडियो में मज़ा आ रहा है ना, आगे भी आएगा, तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब के बटन को रेड से ग्रे कर दीजिए। फैक्ट नंबर सिक्स, दोस्तों आपको पता है क्या कि यूएस के फ्लैग में कितने स्टार्स हैं? चलो मान लिया पता है,
चल झूठा।
अगर नहीं भी पता तो मैं बता देता हूँ। उसमें कुल 50 स्टार्स हैं। हर एक स्टार एक स्टेट को रिप्रेजेंट करता है। फैक्ट नंबर सेवन, दोस्तों आप सब अपनी हाइट बढ़ाने के लिए बहुत कुछ करते होंगे, है ना? लेकिन एक पॉइंट के बाद हाइट बढ़ना रुक ही जाती है। लेकिन क्या आपको पता है कि वो कौन से दो ऑर्गन्स हैं हमारी बॉडी के जिनकी हाइट कभी बंद नहीं होती? जी हाँ, वो दो ऑर्गन्स हैं हमारे नोज़ और हमारे ईयर्स। फैक्ट नंबर एट, दोस्तों क्या आपको पता है कि वन थाउजेंड से पहले एक भी नंबर ऐसा नहीं आता है जिसमें लेटर ए आता हो? काउंट करके देख लेना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फैक्ट नंबर नाइन, फ्रेंड्स क्या आपके पैर और हाथ में कार चलाते टाइम दर्द हो जाता है? तो फ्रेंड्स, मर्सडीज़ ने 1966 में इसका सॉल्यूशन निकालने के लिए एक प्लान सोचा। उन्होंने एक कार जिसे उन्होंने नाम दिया था एफ टू हंड्रेड बनाने का प्लान बनाया, जो सिर्फ स्टीयरिंग व्हील्स से चल सकती थी, एक एक्सेलरेटर और गियर को रिप्लेस करते हुए। सोचो अगर ये कार सच में रिलीज़ होती तो बच्चे भी कार चला सकते थे, बस उनके पैसे होने चाहिए उनके पास।
रुको जरा, सबर करो।
फैक्ट नंबर टेन, जिराफ कितने बड़े होते हैं आपको पता ही होगा, लेकिन ये जान के आपको बिल्कुल भी हैरानी नहीं होनी चाहिए कि जिराफ्स की तरह ही उनकी तीन जीभ भी बहुत लंबी हो सकती है। जी हाँ, उनकी जीभ ट्वेंटी इंचेस तक लंबी हो सकती है। फैक्ट नंबर इलेवन, दोस्तों क्या आपको लगता है कि एक नॉन लिविंग थिंग की हाइट बढ़ सकती है? नो ऑफ कोर्स, लेकिन एफिल टावर की हाइट हर साल छः इंचेस तक बढ़ जाती है गर्मियों में और छः इंचेस तक कम हो जाती है सर्दियों में। ऐसा इसलिए क्योंकि गर्मियों में आयरन एक्सपेंड होता है और सर्दियों में आयरन कॉन्ट्रैक्ट होता है। एनीवेज, बढ़ते हैं अपने अगले फैक्ट की ओर। फैक्ट नंबर ट्वेल्व, दोस्तों नेशनल ज्योग्राफिक के अकॉर्डिंग बीज जो होती हैं ना, मधुमक्खियाँ, वो माउंट एवरेस्ट से भी ऊंचा उड़ सकती हैं। क्यों हो गए ना अचंभित? कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये क्या आपको ये फैक्ट पता था। फैक्ट नंबर थर्टीन, दोस्तों क्या आपको पता है कि जापानीज़ की हाईएस्ट पॉपुलेशन कहाँ पर है? ऑब्वियसली जापान में, लेकिन जापान के बाहर जापानीज़ की सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन कहाँ है?
तो वो है ब्राज़ील में। ब्राज़ील में कुल 1.6 मिलियन यानी 16 लाख लोग जापानीज़ होते
एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। ओ भाई मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है।
हैं। Fact number four, flamingos bird का नाम सुना है ना? तो फैक्ट ये है कि फ्लेमिंगोज अपनी नी से नहीं बल्कि अपने एंकल से अपने पैर को बेंड करती हैं। Yes, it's hundred and one percent true. Fact number fifteen, क्या आपको पता है कि सबसे ज़्यादा देर तक अपनी ब्रेथ को कौन सा एनिमल होल्ड कर सकता है? Shark? No. Whale? No. Hmm, dolphin होंगी ना? नहीं गाइस, डॉल्फिन से भी ज़्यादा देर तक एक स्लॉथ अपनी ब्रेथ को होल्ड कर सकता है, अपनी हार्ट रेट्स को कम करके। स्लॉथ 40 मिनट्स और डॉल्फिन्स 10 मिनट तक यू अपने ब्रेथ को होल्ड कर सकती हैं।
मैं पंद्रह मिनट तक अपनी सांस रोक सकता हूँ। मौत को छू के टक से वापस आ सकता हूँ।
Fact number 16, you can't while holding your nose. <laughs> क्यों ट्राई करके देखा ना आपने अभी अभी ये? तो मैं बता दूं कि हम्म, ऐसी साउंड निकालने के लिए साउंड को हमारी नोज़ से एस्केप करना पड़ता है, और जाहिर है वो ऐसा नहीं कर पाएगी जब हमारी नाक बंद होगी। फैक्ट नंबर 17, दुनिया में इकलौता ऐसा देश जहां मैकडोनल्ड्स स्पैगेटी डिश भी सर्व करती है वो है फिलीपींस। अब स्पैगेटी क्या होता है वो मैं अपनी पिछली वीडियो में बता चुका हूँ, तो प्लीज़ उस वीडियो को भी ज़रूर देख लेना। फैक्ट नंबर 18, दोस्तों did you know कि जब टॉयलेट पेपर्स इन्वेंट नहीं किए गए थे तब अमेरिकन्स क्या यूज़ करते थे? जी हाँ, तब अमेरिकन्स कॉर्न यानी भुट्टे के छिलकों को यूज़ करते थे।
कुछ भी, कुछ भी।
फैक्ट नंबर 19, फ्रेंड्स क्या आपको याद है कि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में सबसे बड़े वॉर की बात की थी? अच्छा अच्छा, याद आ गया ना। तो इस वीडियो में हम सबसे छोटे वॉर जो सिर्फ 38 मिनट्स चला था उसकी बात करेंगे। जी हाँ, ऐसा भी एक युद्ध था और उसका नाम था एंग्लो ज़ंज़िबार वॉर, जो लड़ा गया था सुल्तान खालिद बरघाश और ब्रिटिश फोर्सेस के बीच। तो बढ़ते हैं अपने फाइनल फैक्ट की ओर। फैक्ट नंबर 20,
रहे हो? दरअसल मेरा ना बचपन में जन्म हो गया था और माँ मेरी लेडीज थी।
कैसा लगा मेरा मजाक?
फैक्ट नंबर 20, फ्रेंड्स हम सब जानते हैं कि टू टाइप्स के साल यानी ईयर होते हैं, एक ऑर्डिनरी और एक लीप ईयर। ऑर्डिनरी में 365 और लीप ईयर में 366 डेज होते हैं, राइट? लेकिन क्या आप जानते हैं कि हिस्ट्री में रिकॉर्डेड सबसे लंबा ईयर कौन सा था? हम्म, सोचो सोचो, नहीं जानते ना? कोई बात नहीं, मैं हूं ना।
वो था 46 बीसी, यानी जीसस क्राइस्ट के बर्थ से पहले का 46th ईयर। फ्रेंड्स, उस ईयर में कुल 455 डेज थे, इसलिए ये सबसे लॉन्ग ईयर है आज तक का। सो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये video? I hope you like it. अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमें सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching.